Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. Friends, आज की मेरी रेसिपी है bafla और भरता। bafla और भरता ऑल इंडिया में बहुत ही शौक़ से बनाया और खाया जाता है। इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए आज हम इसे बनाना स्टार्ट। सबसे पहले मैंने एक ये बैगन लिया है और दो टमाटर लिए हैं। बैगन में मैं थोड़ा ऑयल लगा दूंगी, जिससे जब हम इसे भूंजेंगे तो इसका छिलका आसानी से उतर जाए। अब इसके बाद हम टमाटर और इस बैगन को गैस पे इस तरह की एक जाली रख के रख देंगे और अच्छी तरह से घुमा घुमा के इसे सेक लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में हमें इसे पलटते जाना है, जिससे ये अच्छी तरह से भुन जाए। अभी अच्छी तरह से भुन चुके हैं और इसे मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। इसके बाद मैं इसका छिलका निकाल लूँगी जब ये ठंडे हो जाए। अब ठंडे होने पर इनका मैंने छिलका निकाल लिया है। अब हम बैगन को देखेंगे कि ये बीच से ख़राब तो नहीं है, ये बीच से बिल्कुल अच्छा निकला है। अब इसे मैं कट कर लूँगी। इसे बिल्कुल बारीक बारीक कट करना है। अब मैं टमाटर को भी ऐसे ही कट कर लूँगी और अच्छी तरह से इन्हें मिक्स कर दूँगी। अब मैंने एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल गर्म होने पर इसमें मैंने आठ से दस लहसुन की कलियां है जिसे बारीक कट कर लिया था। अब इसमें बारीक कटी हुई दो हरी मिर्च मैं ऐड कर रही हूँ। आप यदि हरी मिर्च ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो और भी ज़्यादा हरी मिर्च इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने थोड़े मेथी दाने इसमें डाल दिए हैं और इन्हें अच्छी तरह से लहसुन का कलर थोड़ा चेंज होते तक फ्राई कर लेंगे। अब इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा जीरा डाला है। अब इसके बाद मैं इसमें एक चम्मच लाल मिर्च डाल रही हूँ और आधा चम्मच हल्दी। आप हल्दी मिर्च अपने स्वाद के अनुसार डालें और ये थोड़ा सा धना पाउडर डाला है। अब इसके बाद इसमें मैं ये बैगन और टमाटर को डाल रही हूँ। एक बात का ध्यान रखना है कि भरते में गरम मसाला कभी भी नहीं डालना चाहिए। गरम मसाला डालने से भरते का स्वाद बिल्कुल चेंज हो जाता है, उसका जो नेचुरल टेस्ट होता है वो नहीं आता है। तो इसके बाद मैं इसमें एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक भी आप अपने स्वाद के अनुसार डालें और इसे अच्छी तरह से तीन से चार मिनट तक हम फ्राई कर लेंगे। इसे जितना ज़्यादा फ्राई किया जाए उतने ज़्यादा भरते का टेस्ट अच्छा आता है। भरता हमारा तैयार है। अब इसके बाद हम bafla बनाएंगे। तो bafla बनाने के लिए मैंने ये तीन कटोरी गेहूं का आटा लिया है। अब इसमें मैं एक कटोरी बेसन ऐड कर रही हूँ। अब इसके बाद इसमें मैंने ये एक चम्मच नमक डाल दिया है।
अब मैंने इसमें आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा ऐड कर देंगे। बेकिंग सोडा इसमें बहुत ज़रूरी है। इसके बाद मैं इसमें ये एक चम्मच अजवाइन पिसी हुई ऐड कर रही हूँ और ये दो छोटे चम्मच ऑयल है। ऑयल और बेकिंग सोडा से ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनती है और फुली फुली सी बनती है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका डो तैयार कर लेंगे। इसका डो हमें रोटी के डो की तरह ही रखना है। ये डो हमारा तैयार हो चुका है। अब मैं इसे ढककर पंद्रह मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। अब पंद्रह मिनट बाद हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़कर इसे गोल गोल करके चपटा कर लेंगे और बाफले बना लेंगे। ऐसे ही करके हमें सारे बाफले बना लेने हैं। अब मैंने एक इडली स्टैंड लिया है और इसमें मैं डेढ़ ग्लास के करीब पानी डाल रही हूँ। और ये इडली स्टैंड की प्लेट में मैंने ऑयल लगाकर सारे बाफलों को रख दिया है और प्लेट को एक के ऊपर एक ऐसे जमा दूंगी और इसे ढककर हाई फ्लेम पर पंद्रह मिनट तक के लिए हम पकने देंगे। जब पंद्रह मिनट के बाद हम इसे निकालकर चाकू से चेक कर लेंगे ये हुए हैं या नहीं। वैसे ये पंद्रह मिनट में परफेक्ट तैयार हो जाते हैं। ये हमारा चाकू साफ आया है, इसका मतलब ये हमारे बाफले पक चुके हैं। अब मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है और मैं बाफलों को फ्राई कर लूँगी। कुछ बाफलों को मैंने सैगे रखे हैं और कुछ को ऐसे बीच से दो कर दिए हैं। यदि बीच से दो कर दिया जाए तो ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाते हैं और खाने में भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आपको जैसे पसंद हो, चाहे उन्हें कट करना है या सैगा रखना है तो आप रख सकते हैं। तो इन्हें ऐसे ही डीप फ्राई कर लेंगे। अब इसे मैं एक प्लेट में निकाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हमारा भरता बाफला बनकर तैयार है। तो I hope कि आपको आज की मेरी यह रेसिपी पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.